दोस्तों स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों चलिए बिहार के तमाम बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें।
सबसे पहली खबर, नेपाल व बिहार में भारी बारिश से हालात बिगड़े।
जी हाँ।
नेपाल और बिहार में पिछले 48 घंटे से हो रही बारिश के कारण राज्य में हालात बिगड़ गए हैं। चंपारण से मिथिलांचल तक के इलाकों में बाढ़ का खतरा मंडराने लगा है। नेपाल से आने वाले नदियों ने चंपारण में तबाही मचानी शुरू कर दी है। मौसम की पहली बारिश में ही बुधवार को वाल्मीकि नगर बराज से चार लाख बारह हजार क्यूसेक पानी छोड़ने से गंडक का पानी पश्चिम और पूर्वी चंपारण के साथ मुजफ्फरपुर के दियारे के गांवों में घुसने लगा है। साथ ही आपको बता दें कि कई नदियों का जलस्तर बढ़ने से पूर्वी और पश्चिमी चंपारण, गोपालगंज, Saran, मुजफ्फरपुर, दरभंगा, मधुबनी के निचले इलाकों में पानी भरने लगा है। लोगों का यहाँ से पलायन भी शुरू हो गया है। अगली बड़ी खबर, एक दिन में चार लाख बावन हजार टीके लगाकर बिहार देश में अव्वल। जी हां, देश भर में चल रहे कोरोना टीकाकरण के दौरान बुधवार को बिहार के नाम एक नई उपलब्धि दर्ज हुई। बिहार में पिछले 24 घंटे में देश में सर्वाधिक टीके लगाने वाला राज्य बन गया। रात आठ बजे तक जारी आंकड़ों के हिसाब से बिहार में चार लाख बावन हजार आठ सौ चौरानवे लोगों को वैक्सीन देकर देश में टॉप पर था, जबकि दूसरे पायदान पर रहने वाला यूपी टीकाकरण में बिहार से एक लाख से पीछे था। तीसरे स्थान पर मध्य प्रदेश व चौथे स्थान पर तमिलनाडु रहा। अगली बड़ी खबर, बिहार में एकल प्रयोग वाले प्लास्टिक के उपयोग पर होगी पाँच साल की जेल। जी हां, बिहार में एकल प्रयोग में आने वाले प्लास्टिक उत्पादों के प्रयोग पर प्रभावी अंकुश लगाने की तैयारी में है। राज्य कैबिनेट द्वारा गत दिवस इस पर रोक को मंजूरी देने के बाद बुधवार को पर्यावरण, वन एवं जलवायु परिवर्तन विभाग के प्रधान सचिव दीपक कुमार सिंह ने इसकी अधिसूचना जारी की है। अब एकाध दिन में इसके गजट प्रकाश की तिथि से 180 दिन बाद यह प्रतिबंध प्रभावी हो जाएगा। उसके बाद एकल प्रयोग में आने वाले प्लास्टिक या थर्माकोल उत्पादों का प्रयोग करने वालों पर कार्रवाई की जाएगी। इसमें अधिकतम पाँच साल की सजा और एक लाख तक आर्थिक दंड का प्रावधान किया गया है। अगली बड़ी खबर, राज्य में ठोकर मार भागने वालों की निगरानी करेगा सीसीटीवी। जी हां, सड़क पर सफर के दौरान धक्का मारकर भागने वालों की अब खैर नहीं। ऐसे हिट एंड रन मामलों को रोकने के लिए सरकार की ओर से पुलिस चेक पोस्ट बनाने का निर्णय लिया गया है। वहीं ऐसे इलाकों में सीसीटीवी भी लगाए जाएंगे जहां हिट एंड रन के मामले अधिक हो रहे हैं। बिहार में हिट एंड रन के मामले चालीस फीसदी होते हैं। आपको बता दें कि पिछले दिनों अंतर्विभागीय बैठक में परिवहन विभाग ने कई फैसले लिए, जिसका अनुपालन संबंधित विभागों को करना है। निर्णय के अनुसार ऐसी सड़कों पर पुलिस चेक पोस्ट बनाए जाएंगे जहां हिट एंड रन के मामले अधिक हो रहे हैं। वहीं इस तरह की सड़कों पर सीसीटीवी भी लगेंगे।
बैरियर व अन्य जरूरी उपकरण भी लगाए जाएंगे ताकि धक्का मारकर भागने वालों की पहचान की जाए। अगली बड़ी खबर, एम्स दीघा एलिवेटेड रोड से जेपी सेतु पर आने जाने के लिए दो लेन होंगे। जी हाँ, एम्स दीघा एलिवेटेड पथ से जेपी सेतु आने जाने के लिए अब अलग अलग लेन हो गया है। इसके लिए जेपी सेतु के समीप एक रोटरी बनाया गया है। इस रोटरी का निर्माण एम्स दीघा एलिवेटेड पथ का भाग है, जिसके द्वारा न सिर्फ जेपी सेतु बल्कि गंगा पथ बल्कि अटल पथ से भी संपर्कता स्थापित होगी। पहले जेपी सेतु से Patna की ओर आने एवं जाने के लिए एक ही मार्ग का प्रयोग किया जा रहा था। रोटरी का निर्माण पूर्ण होने से अब जेपी सेतु से आने एवं जाने हेतु दो लेन का मार्ग होगा। वाहनों को दो लेन सड़क मिलेगी। अगली बड़ी खबर, राज्य में इंटर नामांकन में अब एक छात्र 20 कॉलेजों में कर सकता है आवेदन। जी हां, इंटर में दाखिला के लिए एक छात्र कई कॉलेज या स्कूल के लिए आवेदन कर सकते हैं। बिहार बोर्ड ने एक छात्र को कम से कम 10 और अधिक से अधिक 20 कॉलेज या स्कूल का नाम विकल्प के तौर पर भरने का मौका दिया है। छात्र प्रदेश भर के अपनी पसंद के कॉलेज या स्कूल का चयन कर सकते हैं। छात्र नामांकन के लिए आवेदन भरने के समय ही इस कॉलम को भरेंगे। एक बार स्कूल का बीस विकल्प देने के बाद फिर उसे छात्र बदल नहीं पाएंगे। इस कारण 2020 के मेरिट सूची के कटअप देखकर ही छात्रों को कॉलेज का विकल्प चयन करना चाहिए। अगली बड़े खबर, ग्यारहवीं में मेरिट लिस्ट के आधार पर होगा नामांकन। जी हाँ, ग्यारहवीं में नामांकन लेना इस बार आसान नहीं होगा। छात्रों को लिखित परीक्षा देनी होगी। लिखित परीक्षा के बाद स्कूल द्वारा मेरिट लिस्ट जारी किया जाएगा। मेरिट लिस्ट में नाम आने के बाद ही ग्यारहवीं में छात्र नामांकन ले पाएंगे। इस बार कई स्कूलों ने मेरिट लिस्ट के आधार पर नामांकन लेने का निर्णय लिया है। डीएवी बीएसबी में रजिस्ट्रेशन प्रक्रिया समाप्त हो चुकी है। अब 18 जून को ऑनलाइन लिखित परीक्षा ली जाएगी। वहीं Saint Michael high school, Notre academy, Loyola high school में भी इंटरव्यू और लिखित परीक्षा के बाद मेरिट लिस्ट को आधार बनाया जा सकता है। और बिहार में लड़के लड़कियों के लिए खुशखबरी, सीएम नीतीश ने किया बड़ा ऐलान। जी हाँ, बिहार के युवाओं के लिए एक बड़ी खुशखबरी है क्योंकि सूबे को बहुत जल्द एक स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी मिलने जा रही है। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी को लेकर एक बड़ा ऐलान किया है। सीएम ने कहा कि बिहार में खेल विश्वविद्यालय में भी लड़कियों को 33 प्रतिशत यानी एक तिहाई आरक्षण दिया जाएगा। बुधवार को एक अन्य मार्ग में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने बैठक की। इस बैठक में कला, संस्कृति एवं युवा विभाग की ओर से खेल विश्वविद्यालय के संबंध में प्रस्तावित विधेयक पर विस्तृत जानकारी रखी गई। साथ ही मुख्यमंत्री ने कहा कि राजगीर में अंतर्राष्ट्रीय स्तर का क्रिकेट स्टेडियम बनाया जा रहा है। राजगीर में स्पोर्ट्स एकेडमी का निर्माण कराया जा रहा है, जहां खेलों में रुचि रखने वाले छात्र छात्राओं को ट्रेनिंग दी जाएगी।
अगली बड़ी खबर, चिराग पासवान ने लिया एक्शन, प्रिंस राज के बदले राजू तिवारी बनाए गए लोजपा के नए प्रदेश अध्यक्ष। जी हां, चाचा और चचेरे भाई से मिल रही चुनौती से निपटने के लिए मैदान में उतरे चिराग पासवान ने लोक जनशक्ति पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष के तौर पर राजू तिवारी को मनोनीत कर दिया है। लोजपा के प्रदेश अध्यक्ष प्रिंस राज हुआ करते थे। चिराग पासवान ने उन्हें पार्टी से निकालने का ऐलान कर दिया है। आज उनकी जगह राजू तिवारी को नया प्रदेश अध्यक्ष बनाने की घोषणा कर दी गई है। हालांकि राजू तिवारी पहले से ही बिहार प्रदेश लोजपा के कार्यकारी अध्यक्ष थे। चिराग ने उन्हें अब प्रदेश अध्यक्ष बनाने का ऐलान किया है। पूर्वी चंपारण के गोविंदगंज से विधायक रह चुके राजू तिवारी चिराग पासवान के करीबी माने जाते हैं। दूसरी तरफ एलजेपी में फूट और विवादों के बीच नया मोड़, पशुपति कुमार पारस और सांसद प्रिंस के खिलाफ कोर्ट में परिवाद दायर। जी हां, लोजपा में पड़ी फूट और पशुपति कुमार पारस की बगावत के बाद चल रही रार के बीच बुधवार को नया मोड़ आ गया है। सांसद पशुपति पारस और सांसद प्रिंस राज के खिलाफ मुजफ्फरपुर की अदालत में परिवाद दाखिल किया गया है। दोनों पर धोखाधड़ी समेत कई आरोप लगाए गए हैं। सदर थाना क्षेत्र के पताही निवासी कुंदन कुमार ने बुधवार को सीजेएम कोर्ट में हाजीपुर के सांसद पशुपति कुमार पारस व समस्तीपुर के सांसद प्रिंस राज व पांच अज्ञात पर परिवाद दर्ज कराया है। कोर्ट ने मामले पर सुनवाई के लिए 21 जून की तिथि निर्धारित की है। परिवादकर्ता कुमार ने आरोप लगाया कि दोनों सांसद ने चार पांच अज्ञात लोजपा नेताओं की मदद से लोजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष सांसद चिराग पासवान के खिलाफ साजिश रचकर धोखाधड़ी की है। आरोपियों ने अन्य सांसद व नेताओं को दिग्भ्रमित किया है, जिसके कारण यह परिवाद दायर किया जा रहा है। अगली बड़ी खबर, सुपौल, अररिया, बेतिया, गोपालगंज, मोतिहारी समेत नौ जिलों में बाढ़ की आशंका, एनडीआरएफ की 10 टीमें तैनात। जी हां, नेपाल में हो रही लगातार बारिश से बिहार के कई नदियों का जलस्तर बढ़ता जा रहा है। जून महीने में इतनी बारिश का अंदाजा किसी को भी नहीं था। बावजूद इसके बिहार सरकार ने अपनी पूरी तैयारी होने का दावा किया है। इस बीच संभावित बाढ़ के खतरे के मद्देनजर एनडीआरएफ की नौवीं वाहिनी की 10 टीमों को बिहार के अलग अलग जिलों में तैनात किया जा रहा है। एनडीआरएफ के कमांडेंट विजय सिन्हा ने बताया कि बिहार राज्य आपदा प्रबंधन विभाग के मांग पर तथा बल मुख्यालय एनडीआरएफ नई दिल्ली की सहमति से नौवीं वाहिनी एनडीआरएफ के कुल 10 टीमें बिहार राज्य के अररिया, सुपौल, किशनगंज, दरभंगा, मुजफ्फरपुर, गोपालगंज, मोतिहारी, बेतिया के अलावा Patna जिले के कई इलाकों में तैनात किए जा रहे हैं। दूसरी तरफ लगातार हो रही बारिश से गंडक नदी में उफान जारी। वाल्मीकि नगर बराज से चार लाख आठ हजार क्यूसेक पानी छोड़ा गया। नेपाल की तराई क्षेत्रों में लगातार हो रही बारिश के गंडक नदी में उफान जारी है। वाल्मीकि नगर बराज से फिलहाल चार लाख आठ हजार क्यूसेक पानी छोड़ा गया है। गंडक बराज पर जल संसाधन विभाग के अभियंता हाई अलर्ट पर है। नेपाल से आ रही पानी से बिहार के कई इलाके जलमग्न हो गए हैं। वहीं लगातार बढ़ रहे जल स्तर के कारण जहां अन्य इलाकों में तेजी से पानी फैल रहा है, वहीं तटबंध और बांधों पर 24 घंटे अभियंता और कर्मियों के मुस्तैद रहने का आदेश जारी किया गया है। साथ ही आपको बता दें कि गंडक नदी के जलस्तर में वृद्धि जारी है, जिसे लेकर जल संसाधन विभाग हाई अलर्ट पर है। बड़ी खबर, उत्तर बिहार की नदियां उफनाई, कमला के जलस्तर में उछाल, मधुबनी जिले में हाई अलर्ट। जी हां, उत्तर बिहार में दो दिन से लगातार हो रही बारिश से नदियां उफान पर है। पश्चिम चंपारण की हड़बोड़ा, पंडई, बलोर और मनियारी व झंझारपुर में कमला नदी के जलस्तर में लगातार वृद्धि हो रही है। पानी बढ़ने से नदियों के किनारे बसे गांव के लोग दहशत में हैं। लोरिया नरकटियागंज मार्ग पर अशोक स्तंभ के समीप डायवर्जन ध्वस्त हो गया है। डायवर्जन पर तीन फुट पानी बह रहा है। नरकटियागंज रेलवे स्टेशन के ट्रैक पर पानी चढ़ गया है, इसके कारण सिग्नल बाधित हो गया है। इधर गंडक बराज का जलस्तर भी काफी बढ़ गया है। सुरक्षा की दृष्टि से गंडक बराज के सभी फाटकों को खोल दिया गया है। कर्मियों को हाई अलर्ट पर रखा गया है। उधर मधुबनी के झंझारपुर में कमला नदी खतरे के निशान को छूकर बह रही है। नदी में लगातार पानी बढ़ रहा है, जिसको लेकर मधुबनी जिले में हाई अलर्ट जारी किया गया है। अगली बड़ी खबर, अगले 48 घंटे बिहार में भारी बारिश का अलर्ट, दूरसंचार, यातायात और बिजली सेवा बाधित होने की आशंका। जी हां, बिहार में मानसून की अति सक्रियता अब संकट में तब्दील होती जा रही है। भारतीय मौसम विज्ञान विभाग Patna ने आगामी 48 घंटे में पूरे बिहार, विशेषकर उत्तर बिहार में भारी बारिश का अनुमान जारी किया है। शेष बिहार में मध्यम से भारी बारिश का अनुमान है। आईएमडी ने चेतावनी दी है कि इस दौरान जान माल का नुकसान भी हो सकता है। निचले इलाकों में जल जमाव, यातायात, दूरसंचार और बिजली सेवा भी बाधित होने की आशंका है। नदियों में उफान आने से उनके जल स्तर में भी अप्रत्याशित बढ़ोतरी की आशंका है। बड़ी खबर, एनएमसीएच में 60 दिन बाद खुलेगी ओपीडी, 17 जून से होगा इलाज, 18 जून से सामान्य दिनों की तरह भर्ती किए जाएंगे मरीज, अब नहीं रहेगा कोविड डेडिकेटेड। जी हां, 60 दिन बाद Nalanda मेडिकल कॉलेज की ओपीडी चालू हो रही है। 17 जून यानी आज से मरीजों का ओपीडी में इलाज होगा और 18 जून से इंडोर यानी वार्ड में भी मरीज भर्ती किए जाएंगे। जूनियर डॉक्टरों ने कोरोना के संक्रमित की संख्या कम होने पर स्वास्थ्य विभाग के प्रधान सचिव से इसकी मांग की थी। मांग के 24 घंटे में ही एनएमसीएच के अधीक्षक डॉक्टर विनोद सिंह ने डेडिकेटेड अस्पताल को सामान्य मरीजों के लिए चालू करने का आदेश जारी कर दिया है। बड़ी खबर, मानसून के दस्तक के साथ ही पीपा पुल बंद, गांधी सेतु पर बढ़ सकती है जाम की समस्या। जी हां, उत्तर और दक्षिण बिहार को जोड़ने वाला और छोटे वाहनों के बाधा रहित परिचालन के लिए भद्र घाट पर बने पीपा पुल का परिचालन मंगलवार से बंद कर दिया गया है। विभाग के आदेश के बाद इसे खोलने की भी तैयारी शुरू हो गई है।
गंगा का जलस्तर बढ़ने के बाद हर साल पीपा पुल को खोल दिया जाता है। ठीक उसी तरह इस बार भी जिले में मानसून आते ही पीपा पुल पर परिचालन बंद कर दिया गया है। मालूम हो कि मानसून आने के कारण हर साल 15 जून से सेतु के समानांतर बने पीपा पुल पर वाहनों का परिचालन बंद कर दिया जाता है। इसी निर्देश के कारण मंगलवार के दिन पीपा पुल से वाहनों के परिचालन पर रोक लगा दी गई है। अगली बड़ी खबर, समग्र शिक्षा अभियान के तहत बिहार ने मांगे तेरह हजार एक सौ बयालीस करोड़, केंद्र ने दिए छः हजार छः सौ बावन करोड़ रुपए। नौवीं दसवीं कक्षा के बच्चों को टैब देने का प्रस्ताव नामंजूर। जी हां, समग्र शिक्षा अभियान के तहत बिहार ने केंद्र से तेरह हजार एक सौ बयालीस करोड़ की मांग की थी। केंद्र ने बिहार की मांग में लगभग 50% कटौती कर छः हजार छः सौ बावन करोड़ की स्वीकृति दी है। प्रोजेक्ट अप्रूवल बोर्ड की बैठक में केंद्र ने वित्तीय वर्ष 2021-22 के लिए समग्र शिक्षा अभियान की राशि स्वीकृत दी है। कोरोना संकट जैसी स्थिति में कक्षा 9 और 10वीं के लगभग 36 लाख बच्चों को टैब देने के लिए राज्य सरकार की ओर से राशि की मांग की गई थी, जिसे अस्वीकृत कर दिया गया है। राज्य का तर्क था कि 9वीं और 10वीं के बच्चों को टैब मिलने से ऑनलाइन और डिजिटल पढ़ाई में मदद मिलेगी। साथ ही आपको बता दें कि राज्य के सत्ताईस सौ उनचालीस मध्य विद्यालयों में स्मार्ट क्लास के लिए राशि स्वीकृत की गई है। स्मार्ट क्लास में एलईडी के माध्यम से बच्चों की पढ़ाई की व्यवस्था होगी। कक्षा 6 से 8 तक के बच्चों के लिए स्मार्ट क्लास में ऑडियो और विजुअल तरीके से पढ़ाई की व्यवस्था होगी। बड़ी खबर, थानों में पड़ी गाड़ियों की जल्द होगी नीलामी। Patna प्रमंडलीय आयुक्त ने की समीक्षा बैठक, दिए ये निर्देश। जी हां, अब थानों में जब्त गाड़ियों के संबंध में कार्रवाई शुरू की जाएगी। पहले जब्त गाड़ियों की सूची तैयार की जाएगी। इसके बाद थानावार लक्ष्य निर्धारित कर चरणवार वाहनों के निस्तारण की कार्रवाई की जाएगी। जब्त किए वाहनों को रिलीज करने के लिए प्रमंडलीय आयुक्त संजय कुमार अग्रवाल ने सभी नगर पुलिस अधीक्षक को 100 जब्त वाहन केस का अध्ययन कर नियम अनुसार रिलीज करवाने का लक्ष्य दिया है। उन्होंने निर्देश दिया है कि वर्ष 2020 में विभिन्न थानों में जब्त वाहनों की सूची बनाकर उनके सभी कागजातों की जांच एवं केस डायरी का अध्ययन कर नियम अनुसार शीघ्र कार्रवाई करें। बड़ी खबर, महंगाई के खिलाफ अभियान चलाएंगे वाम दल, 30 को प्रधानमंत्री के खिलाफ प्रदर्शन। जी हां, बिहार के सभी वाम दल 30 जून तक महंगाई के खिलाफ अभियान चलाएंगे। अभियान के अंतिम दिन यानी 30 जून को पांचों वाम दल एकजुट होकर सभी जिला मुख्यालय पर संयुक्त मार्च करेंगे और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के खिलाफ प्रदर्शन करेंगे। जमाल रोड स्थित सीपीएम के राज्य कार्यालय में वाम दलों की बुधवार को हुई संयुक्त बैठक में यह फैसला लिया गया है। आपको बता दें कि वाम दलों ने आयकर के दायरे से बाहर के परिवार को छह महीने तक पचहत्तर सौ रुपया देने, परिवार के प्रति सदस्य को 10 किलो अनाज के साथ साथ दाल, खाद्य तेल, चीनी, मसाले, चाय आदि मुहैया कराने की मांग की है।
अगली बड़ी खबर, कोरोना के कमजोर पड़ते ही चुनाव आयोग ने शुरू की पंचायत चुनाव की तैयारियां, जिलों से मांगी रिपोर्ट। जी हां, बिहार में कोरोना वायरस की दूसरी लहर का प्रकोप कमजोर हो गया है। ऐसे में राज्य निर्वाचन आयोग ने पंचायत चुनाव की तैयारी शुरू कर दी है। बाढ़ को ध्यान में रखते हुए यह तैयारी की जा रही है। इसके लिए आयोग ने आपदा प्रबंधन विभाग को पत्र लिखा है, जिसमें बाढ़ प्रभावित जिलों से लेकर प्रखंड और पंचायतों के बारे में विस्तृत जानकारी मांगी गई है। यदि राज्य में सितंबर तक कोरोना की तीसरी लहर का कोई असर नहीं दिखता है तो आयोग की रणनीति दिसंबर तक चुनाव संपन्न कराने की है।